हेलो बच्चों, welcome to my YouTube channel. तो आज हम करेंगे standard 10th maths 2 geometry का चैप्टर 1 जिसका नाम है Similarity. इसके सारे प्रैक्टिस सेट हो गए एंड Problem Set 1 का भी Lecture 1 अपलोड कर दिया है, जिसमें मैंने आपको ये फर्स्ट क्वेश्चन के 5 क्वेश्चन सॉल्व कराए थे। आज Lecture 2 में हम लोग इसके सेकेंड क्वेश्चन से शुरू करेंगे। अगर आपने इसके पहले के वीडियोस नहीं देखे हैं तो आपको ये चैप्टर डिफिकल्ट लगेगा, इसलिए मैं इंसिस्ट कर रहा हूँ कि आप इसके पहले के वीडियोस देख लो। आपको अगर वो देखने हैं तो यहाँ पे आई के बाजू में ऊपर राइट साइड कॉर्नर में एक लिंक आएगा, उस पर क्लिक कीजिए, आपको लाइन वाइज सारे वीडियोस मिल जाएंगे। चलो शुरू करते हैं सेकंड क्वेश्चन से। जो चैनल पे पहली बार आ रहे हैं उनको मैं बता दूं, मैं सारे क्वेश्चंस पहले रफ में सिखाता हूं ताकि आपको समझ में आए कि दिमाग में उसको कैसे सोचना है, फिर उसको नोटबुक में या एग्जाम में कैसे लिखेंगे वो मैं लिख के बताता हूँ। ठीक है, चलो सेकेंड क्वेश्चन में दिया है in triangle A B C B dash D dash C. इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है कि ये तीनों एक स्ट्रेट लाइन में है, ये तीनों पॉइंट बी डी सी। अगर आपको ये फिगर नहीं दिया होता तो भी आपको समझ में आता कि ये बी डी सी तीनों एक ही स्ट्रेट लाइन के ऊपर है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है समझना, और हम ये रीजंस में भी आगे जाके लिखते हैं, इसलिए ये इग्नोर मत करो। ये कैसा है देखो, ऐसे स्ट्रेट लाइन पे बी डी सी ऐसा लिखा है, लेकिन ऐसे लिखेंगे तो अच्छा नहीं दिखेगा ना, इसलिए इसको कैसे लिख दिया, ऐसे लिख दिया कि ये स्ट्रेट लाइन के ऊपर है B D C and B D equal to 7। तो ये अपना जो बी डी है वो 7 है and B C equal to 20। ये बी सी मतलब ये पूरा, ये पूरा वो बोल रहा है कितना है 20। Then find the following ratios, area of triangle A B D upon area of triangle A D C. ये ए बी डी का एरिया एंड ए डी सी का एरिया निकालने बोला है। अब आपको यहाँ पे क्लियरली दिख रहा है कि हाइट तो दिया नहीं है, तो आप एरिया तो कैलकुलेट कर नहीं सकते। ठीक है, ए बी डी जो ट्राइंगल है उसका हाइट ये वाला 90 डिग्री आएगा, लेकिन उसका वैल्यू तो दिया नहीं है ना आपको, तो आप एरिया कैलकुलेट नहीं कर सकते, लेकिन आप Similarity के कॉन्सेप्ट यूज़ करके ये रेशियो निकाल सकते हो। ठीक है, तो यहाँ पे सबसे पहले देख लो, ये रफ में बता रहा हूँ, फेयर में इसको एकदम डिटेल में लिख के बताना पड़ेगा जो मैं बताऊंगा आपको, लेकिन पहले लॉजिक समझ लो। अगर ये पूरा 20 है और उसमें से ये छोटा टुकड़ा 7 है, तो ये बड़ा टुकड़ा कैसे आएगा? ये पूरे 20 में से आप ये वाला 7 माइनस कर देंगे तो ये बचेगा ना, तो 20 में से 7 माइनस किया तो ये कितना आया, ये आ गया आपको 13। तो ये हो गया अपना 13। ओके, फिर यहाँ पे मैं एक परपेंडिकुलर डाल देता हूँ। ओके, क्यों डाल रहा हूँ परपेंडिकुलर? बिकॉज वो ट्रायंगल का हाइट होगा। तो यहाँ पे हाइट ए ही बना दिया। ओके, और ये जो हाइट है ए, आप अच्छे से देखो, ये वाले ट्रायंगल का भी हाइट है, करेक्ट, क्योंकि ऑपोजिट वर्टेक्स से बेस पे परपेंडिकुलर। बट आप जब ए डी सी देखोगे, ए डी सी ये वाले ट्रायंगल का भी अगर हाइट बनाना है तो अपोजिट वर्टेक्स से बेस, बेस पे परपेंडिकुलर कहाँ आएगा, इसको एक्सटेंड करना पड़ेगा और यहाँ पे आएगा परपेंडिकुलर। तो ये जो ए है ये ए डी सी का भी हाइट है और ये पूरा ट्रायंगल ए बी सी जब लेंगे, बाकी सब चीज़ों को इग्नोर कर दो, उसमें भी अपोजिट वर्टेक्स से बेस के ऊपर यही वाला हाइट है। तो ये जो ए ई है ये तीनों ट्रायंगल का हाइट है, ट्रायंगल ए बी डी का भी हाइट, ट्रायंगल ए डी सी का भी हाइट एंड ट्रायंगल ए बी सी का भी हाइट, तीनों का हाइट है। हमने ऐसे क्वेश्चंस पहले सॉल्व किए हैं प्रैक्टिस सेट में, इसलिए इसमें टेंशन नहीं आना चाहिए। अब आपको क्या करना है, आपको फाइंड करना है area of triangle A B D upon area of triangle A D C. जब भी कोई भी ट्रायंगल्स में, सिमिलर ट्रायंगल्स में उनकी हाइट कॉमन होती है तो उनके एरिया का रेशियो क्या आता है, उनके एरिया का रेशियो आता है उनके बेसिस का रेशियो। तो ए बी डी का बेस क्या है, देखो ए बी डी का बेस है बी डी, तो मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ इक्वल टू ऊपर क्या आ जाएगा बी डी और नीचे क्या है ए डी सी। ए डी सी का बेस क्या है डी सी। क्यों बेस आ रहा है, हाइट को क्यों इग्नोर कर रहे हैं, क्योंकि हाइट इधर लिखा भी मैंने ए ई, तो दोनों जगह ए ई ए ई आएगा ना और वो कट जाएगा, इसलिए ए ई लिखने की ज़रूरत ही नहीं है, सिर्फ बेसेज आएंगे क्योंकि बेसेज ही अलग है। इसमें रीज़न लिखना पड़ेगा जो मैं फेयर में बताऊंगा आपको, ठीक है। तो यहाँ पे बी डी की वैल्यू क्या है, बी डी की वैल्यू है सेवन और डी सी, डी सी की वैल्यू है थर्टीन, तो पहले वाले का आंसर आ जाएगा सेवन अपॉन थर्टीन। ऐसे नहीं लिखना है वहाँ पे, लेकिन अभी मैं आपको कॉन्सेप्ट बता रहा हूँ। What about A B D and A B C, फिर से वही ए बी डी का बेस है B D and A B C, ये पूरे ट्रायंगल का बेस कितना है, ये पूरा बी सी। तो हम लोग क्या लिखेंगे, ए बी डी का बेस क्या है बी डी और ए बी सी का बेस है B C. What is the value of B D, B D की वैल्यू है सेवन और बी सी की वैल्यू, पूरे बी सी की वैल्यू है ट्वेंटी, तो ये आ जाएगा सेवन अपॉन ट्वेंटी। ये थर्ड वाला आप खुद से फाइंड कर सकते हैं ना, अगर वीडियो पॉज करके यहीं पे कॉन्सेप्ट वाइज फाइंड करना है तो फाइंड करो, फिर मैं आपको बताता हूँ कि पूरे क्वेश्चन का सोल्यूशन आप लिखेंगे कैसे। करो वीडियो पॉज और फटाफट से इसका वैल्यू निकालो, करो पॉज। चलो आ गया। ए डी सी, ए डी सी देखो ये रहा, उसका बेस है डी सी, तो मैं यहाँ पे डाल देता हूँ डी सी। फिर नेक्स्ट है A B C, A B C ये बड़ा ट्रायंगल है, उसका बेस क्या है बी सी, तो ये आ जाएगा B C. What is the value of D C, D C का वैल्यू है थर्टीन, तो इधर आ गया थर्टीन। फिर what is the value of B C, B C ये पूरा है which is nothing but twenty, देखो ये डाला हुआ है मैंने, तो बी सी आ गया ट्वेंटी।
खत्म, सोल्यूशन तो आ गया, कॉन्सेप्ट दिमाग में ऐसे इतने में फिट हो गया, लेकिन लिखने के टाइम पे पूरा वंस अपॉन अ टाइम से स्टोरी शुरू करनी पड़ेगी। कोई टेंशन नहीं है, हमको आता है ना, हमने बहुत सारे क्वेश्चंस लिखे हैं और कैसे लिखना है वो बहुत ज़रूरी है, बिकॉज तो ही आपको फुल मार्क्स मिलेंगे। ऐसे लिख के आओगे तो क्या मिलेगा, जीरो। दिख रहा है ना ऐसा वाला। चलो देखते हैं इसको फेयर में कैसे लिखेंगे। तो पहले तो लिखेंगे गिवन, गिवन में देखो B dash D dash C, फिर B D equal to seven दिया है, B C equal to twenty दिया है, ये पूरा लिख दिया। फाइंड द फॉलोइंग रेशियोज है, तो फाइंड में देखो फर्स्ट सेकंड थर्ड ये रेशियो पूछे गए हैं और हमने ए ई परपेंडिकुलर बी सी बनाया था। देखो ये A E perpendicular B C, तो उसको क्या बोलते हैं, construction. Draw A E perpendicular B C such that B dash E dash C, मतलब ये ई यही वाले बेस पे पॉइंट है। B E C, B E C तीनों एक ही स्ट्रेट लाइन पे, ठीक है, क्योंकि बेस हमको बताना है ना कॉमन, आया समझ में। तो ये मैंने यहाँ पे कंस्ट्रक्शन लिख दिया। फिर मुझे ये पता है कि मुझे दिया गया है बी डी सेवन और पूरे का लेंथ दिया है ट्वेंटी, तो मैं बोल सकता हूँ कि जो पूरा लेंथ है B C it is equal to ये छोटा टुकड़ा B D plus D C, क्योंकि ये सेवन दिया है तो ये मैं फाइंड कर सकता हूँ ना, तो seven plus D C will be equal to twenty, तो यहाँ पे लिख दिया B C equal to B D plus D C, क्योंकि ये तीनों एक स्ट्रेट लाइन पे है। वैल्यू सब्सटीट्यूट करके डी सी का वैल्यू मुझे आया थर्टीन यूनिट्स। ओके, फिर सब जगह ये लिखना है। ट्रायंगल जो भी दो दिए हुए हैं, पहला ये दो है ना, तो उसमें दोनों ट्रायंगल के नाम लिखे और लिखा have same height A E, यही हाइट है ना उनका ए ई, तो अगर सेम हाइट है तो उनका जब मैं एरिया का रेशियो निकालूंगा तो क्या आएगा, उनके बेसिस का रेशियो, और मैं रीज़न में क्या लिखूंगा, ट्रायंगल्स विथ इक्वल बेस। बस इतना रीज़न लिखने से अपना काम हो जाएगा। बी डी का वैल्यू सेवन, डी सी का वैल्यू थर्टीन। ये ए बी डी का बेस देखो क्या है, ए बी डी का बेस है बी डी, और दूसरा क्या पूछता है A D C, A D C का बेस है डी सी, इसलिए यहाँ पे आया B D upon D C. ठीक है, फिर यहाँ पे तीसरा देख लो, triangle A D C and triangle A B C दिया हुआ है, ये रेशियो पूछा है ना, तो उनका भी हाइट सेम है ए, ए डी सी का बेस है डी सी, ए बी सी का बेस है बी सी। यहाँ पे फिगर में से पता चल जाएगा, देखो ए डी सी का डी सी और ए बी सी पूरे ट्रायंगल का बेस है बी सी। ठीक है, तो यहाँ पे डाल दिया D C upon B C, value substitute कर दिया, रीजन लिखना है ट्रायंगल्स विद इक्वल बेस। ठीक है, तो ये आप ये लिख सकते हो। वीडियो पॉज करके एक बार पूरा सोल्यूशन देख लो। तीनों क्वेश्चन में सेम स्टेप्स लिखे हैं, नाम चेंज हो रहे हैं तो उनके बेसेस चेंज हो रहे हैं, बस कॉन्सेप्ट सेम है, रीजन भी सेम है। कर लिया कॉपी? अच्छे से कॉपी करो नोटबुक में, ऐसे ही, ऐसे मत सोचो इजी है बाद में कर लूंगा, फिर ये रह जाएगा। इजी क्वेश्चन रह गया वही एग्जाम में आने वाला है। डन, नेक्स्ट करते हैं।
थर्ड क्वेश्चन दिया है, ratio of areas of two triangles with equal heights is two is to three. दो ट्रायंगल है, उनका क्या दिया हुआ है, इक्वल हाइट, ठीक है। तो रेशियो लेंगे तो बेसेस आएंगे ना, जैसा सेकंड क्वेश्चन में था वैसे ही। If base of the smaller triangle is 6 centimetre, what is the corresponding base of the bigger triangle. तो देखो यहाँ पे रेशियो मतलब अपॉन ना, तो अगर मैं ऐसे लिखूं, ऊपर छोटा है, देखो ऊपर 2 है नीचे 3 है, ठीक है, तो ऊपर स्मॉलर ट्रायंगल आएगा नीचे बिगर ट्रायंगल आएगा, क्योंकि ऊपर छोटा नंबर है ना, रेशियो वैसे ही आता है। तो मैं यहाँ पे लिख दूंगा स्मॉलर ट्रायंगल का एरिया, रफ में कर रहा हूँ इसलिए छोटा छोटा लिख रहा हूँ। फिर एरिया ऑफ बिग ट्रायंगल ये दिया हुआ है आपको टू अपॉन थ्री, करेक्ट। लेकिन area of small triangle and area of big triangle क्या होता है, अगर उनके हाइट्स इक्वल है तो बेसिस आएगा ना, जैसे सेकंड क्वेश्चन में आया था। एक बार देखो यहाँ पे सेकंड क्वेश्चन में इनका हाइट इक्वल था ना ए, तो जब हम लोग एरिया का रेशियो लेते थे तो इक्वल टू क्या आता था, इक्वल टू बेस का रेशियो आता था ना, वैसे ये क्वेश्चन में भी बेस का रेशियो आएगा, ठीक है, ऐसा है। देयरफॉर अब मैं एरिया ऑफ स्मॉल ट्रायंगल के जगह पे क्या लिखूंगा, base of small triangle, okay. Area of big triangle के जगह पे क्या आएगा, उसके जगह आएगा बेस ऑफ बिग ट्रायंगल। ये रफ में करा रहा हूँ, ये टू अपॉन थ्री ऐसे ही होगा। What is base of small triangle, देखो यहाँ पे दिया है base of smaller triangle is 6 centimetre, तो इसके जगह पे मैं क्या डाल दूंगा, इसके जगह पे डाल दूंगा मैं 6, ओके। फिर मुझे इसका वैल्यू निकालना है ना, तो यहाँ पे नीचे है, इक्वल टू क्रॉस करके वहाँ पे ऊपर चला जाएगा, ये 3 यहाँ पे नीचे वहाँ ऊपर जाएगा, यहाँ 2 ऊपर है यहाँ नीचे आएगा, ठीक है। इसका वैल्यू आ जाएगा ना वहाँ जाके, तो क्या मिलेगा मुझे, मुझे मिलेगा therefore 6 into three upon two equal to, और ये वाला पार्ट जो है ये चला जाएगा इधर, ओके। कैलकुलेट करो इसको, क्या आता है आपको, इसको कैलकुलेट करेंगे तो आएगा टू वन ज़ार टू थ्री ज़ार थ्री थ्री ज़ार कितना होता है 9, तो बेस ऑफ बिग ट्रायंगल आ गया आपको 9। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट क्या था कि ये समझना कि एरिया ऑफ स्मॉल ट्रायंगल ऊपर आएगा, एरिया ऑफ बिग ट्रायंगल नीचे आएगा। क्यों? बिकॉज देखो रेशियो टू अपॉन थ्री दिया है, 2 छोटा है ना तो उसके सामने स्मॉल ट्रायंगल आएगा, 3 बड़ा है तो बड़े के सामने बिग ट्रायंगल आएगा। ये दोनों नंबर्स को कंपेयर करिए, नहीं तो आपने यहाँ पे बिग ट्रायंगल लिख दिया और यहाँ पे स्मॉल लिख दिया तो पूरा क्वेश्चन रॉन्ग हो जाएगा। सबसे इंपॉर्टेंट ये है, उसके बाद तो ये बहुत टाइम पास था, ओके। चलो फेयर में कैसे लिखेंगे देख लो एक बार। क्वेश्चन में दिया था एरिया ऑफ टू ट्रायंगल का रेशियो है टू इज टू थ्री, उनकी हाइट्स इक्वल है, तो हमने लिख दिया area of smaller triangle upon area of bigger triangle equal to two upon three given.
बट उनके हाइट्स अगर इक्वल है तो उनके एरिया का रेशियो क्या आएगा, उनके बेसिस का रेशियो। तो एरिया ऑफ स्मॉलर ट्रायंगल के जगह पे आएगा base of smaller triangle, area of bigger triangle के जगह पे base of bigger triangle. Okay, ये टू अपॉन थ्री ऐसे का ऐसा। Base of smaller triangle question में दिया हुआ है सिक्स सेंटीमीटर, तो उसके जगह पे सिक्स डाला, बेस ऑफ बिगर ट्रायंगल ऐसे ही रखा, यहाँ पे टू अपॉन थ्री ऐसे ही रखा। बेस ऑफ बिगर ट्रायंगल का वैल्यू क्या आएगा, इसको इधर भेज देंगे, ये थ्री इधर आएगा, टू नीचे आएगा, तो three six into three upon two ऐसे आ जाएगा। इसको कट करेंगे तो क्या मिलेगा, टू वन ज़ार और टू थ्री ज़ार, three into three nine, nine divide by one will be nine, तो आपको आ जाएगा नाइन सेंटीमीटर। तो आंसर क्या लिखेंगे, the corresponding base of the bigger triangle is nine centimetre. आपको ये वाले स्टेप में प्रॉब्लम हो रहा है तो एक एक्स्ट्रा स्टेप लिख दो, बेस ऑफ बिगर ट्रायंगल को यहाँ भेजो, इसको इधर लेके आओ, फिर नेक्स्ट स्टेप में base of bigger triangle left side shift करो, सेम आएगा। लेकिन अभी टेंथ स्टैंडर्ड में आ गए हो तो इतना समझ में आ जाना चाहिए। ओके, एक बार पूरा सोल्यूशन देख लो, बहुत ही सिंपल है। ऐसा क्वेश्चन एग्जाम में आया ना तो पहले डांस कर लेना वहाँ पे, फुल मार्क्स आने चाहिए इसमें, डांस के नहीं सॉल्व करने के मार्क्स मिलने वाले हैं। कर लिया कॉपी? नेक्स्ट करते हैं। फोर्थ क्वेश्चन में दिया है, in figure 1.73 angle ABC equal to angle DCB, ABC equal to DCB equal to 90 degree. देखो 90 डिग्री का साइन भी दिया है, AB equal to 6 label किया हुआ है, DC equal to 8, then area of triangle ABC upon area of triangle DCB। ABC कौन सा है देखो, ABC और DCB कौन सा है, DCB। क्या समझ में आ रहा है? यहाँ पे देख लो ABC का बेस क्या है, ये BC उसका बेस है, और DCB का बेस क्या है, वही BC उसका बेस है। तो दोनों ट्रायंगल का बेस सेम है, तो इनका रेशियो क्या आएगा, रेशियो हाइट का आएगा ना। तो ABC का हाइट क्या है देखो, ऑपोजिट वर्टेक्स से परपेंडिकुलर बेस पे उसका हाइट है 6, और DCB का हाइट देखो ये है ना उसका हाइट, ऑपोजिट वर्टेक्स से परपेंडिकुलर उसका हाइट है 8, तो मुझे मिलेगा equal to six upon eight. Cut करूंगा, दोनों टू के टेबल में जाते हैं तो कट होंगे ना, टू थ्री ज़ार टू फोर ज़ार, आंसर आ गया थ्री अपॉन फोर। बस इतना सा ही क्वेश्चन है, है ना सिंपल एकदम। चलो इसका सोल्यूशन कैसे लिखेंगे, आपको ट्राई करना है एक बार सोल्यूशन लिखना, फिर मैं जो दिखा रहा हूँ कॉपी करके कंपेयर कर लेना। देख लो, चलो एक बार सोल्यूशन देख लो। पहले इसमें जो कहानी दी है वो लिखेंगे, A B C angle D C B equal to ninety degree, A B six D C eight, find करने क्या बोला है ये वाला रेशियो, तो हम लोग लिखेंगे triangle A B C and triangle D C B have same base B C, है कि नहीं, सेम बेस है कि नहीं। और अगर उनका बेस सेम है तो उनके एरिया का रेशियो क्या आएगा, उनके हाइट का रेशियो। ट्रायंगल ए बी सी का हाइट है, देखो ए बी सी, उनका बेस बी सी है, हाइट क्या होता है उसके ऊपर परपेंडिकुलर, तो उसका हाइट है ए बी।
और डी सी बी इसका बेस क्या है, बी सी, उसके ऊपर परपेंडिकुलर होता है, वही हाइट होता है ना, तो ये परपेंडिकुलर है, कितना है 8। तो ए बी और डी सी डाल दिया, ए बी की जगह 6, डी सी की जगह 8। हम लोग इसको कट कर सकते हैं, दोनों 2 के टेबल में जाते हैं, 2 थ्री ज़ार, 2 फोर ज़ार। आंसर क्या आ गया इसका, आंसर आ गया थ्री अपॉन फोर। इतना टाइम पास क्वेश्चन है, दिख रहा है, बट ट्रिकी है, लोग ये रीज़न लिखना भूल जाते हैं, सोचते हैं अरे ठीक है नहीं लिखेंगे तो चलेगा। 2 मार्क का क्वेश्चन तो आधा एक मार्क इसके लिए कट जाएगा। आया समझ में? चलो कॉपी करो फटाफट। और कितना भी बेसिक क्वेश्चन हो ये लिखेंगे तो थोड़ा ऑर्गेनाइज्ड लगता है, इसलिए हमेशा लिखना है गिवन फाइंड सोल्यूशन या गिवन टू प्रूफ प्रूफ। करो कॉपी फटाफट। नेक्स्ट करते हैं, फिफ्थ क्वेश्चन में दिया है in figure 1.74 P M equal to 10, ये पी एम आपको 10 दिया हुआ है। Area of triangle P Q S is 100, P Q S का ये पूरे का एरिया कितना है 100। Area of triangle Q R S, ये नीचे वाला ट्रायंगल जो है इसका है 110 और ये ऊपर वाले का एरिया है 100। फाइंड एन आर, ये एन आर पूछा गया। देखो ये पी एम जो है वो 10 दिया है, एन आर आपको पूछा है। पी एम क्या है देखो, पी एम ऊपर वाले ट्रायंगल का हाइट है, एन आर जो है वो नीचे वाले ट्रायंगल का हाइट है। अब मुझे बताओ ये दोनों ट्रायंगल में क्या कॉमन है? ये दोनों ट्रायंगल में ये वाला पार्ट कॉमन है ना, ये क्या है उनका बेस। ऐसे मत सोचो अरे ये वाले ट्रायंगल के लिए तो ऊपर है, बेस थोड़ी ना ऊपर होता है, बेस कहीं पे भी हो सकता है। बेस क्या होता है, जिसके ऊपर आप हाइट परपेंडिकुलर डाल सकते हो। हर एक ट्रायंगल में 3 बेस पॉसिबल होता है, कोई भी साइड बेस हो सकता है, ठीक है। उसके ऊपर परपेंडिकुलर डालोगे तो वो दूसरा वाला लाइन हाइट हो जाता है। तो यहाँ पे क्यू एस बेस है, दोनों का बेस क्यू एस ही है ना। ये वाले ट्रायंगल में देखो क्यू एस बेस है और ये वाले ट्रायंगल में भी क्यू एस बेस है। तो इनके एरिया का रेशियो क्या आएगा, अगर मैं दोनों का रेशियो लूँ तो उनके हाइट्स का रेशियो हो जाएगा ना, और हाइट्स तो हमको एक पता है तो दूसरा पता चल जाएगा। तो कैसे लिखेंगे इसको? तो अगर इसको रफ में सॉल्व करना है तो मैं लूँगा area of triangle Q R S upon area of triangle P Q S. Q R S है 110 अपॉन नीचे आएगा 100 will be equal to, ये 110 इसका लिया Q R S, Q R S का हाइट क्या है एन आर, तो उसका आएगा equal to N R upon इधर क्या आएगा नीचे, ये 100 किसका लिया मैंने पी क्यू एस का, तो पी क्यू एस का क्या है हाइट पी एम, उसका वैल्यू क्या है 10। ये एन आर का वैल्यू अगर मुझे चाहिए तो 10 को यहाँ भगा दूंगा, इधर डिवाइड हो रहा है ऊपर मल्टीप्लाई होगा, तो मैंने यहाँ से इसको हटाया और वहाँ जाके ये हो गया मल्टीप्लाई। देखो जीरो के साथ जीरो कट, ये जीरो के साथ ये जीरो कट, इलेवन इंटू वन क्या आ गया 11, तो एन आर का वैल्यू क्या आ गया 11। इसको लिखेंगे कैसे मैं बताऊंगा, लेकिन समझा सोल्यूशन कितना ईजी है। कॉन्सेप्ट अगर आपको आता हो तो ये एकदम ईजीली सॉल्व हो जाना चाहिए। चलो देखते हैं लिखेंगे कैसे।
तो पहले तो गिवन सब कुछ लिखने का, पी एम दिया है 10, एरिया ऑफ ट्रायंगल जो दो दिया है वो लिख दिया, फाइंड क्या बोला है एन आर, तो वो लिख दिया। सोल्यूशन में सबसे पहले ये जो दो ट्रायंगल दिए हैं, triangle Q R S and triangle P Q S, इनका बेस सेम है क्यू एस। अगर सेम बेस है, ऐसे मत सोचो अरे क्यू एम अलग है एम एन अलग है, ये पूरे ट्रायंगल के लिए ये एक साइड है ना तो उसका बेस हो सकता है, ये पूरे ट्रायंगल के लिए ये एक साइड है ना तो उसका बेस हो सकता है। तो दोनों का सेम बेस है क्यू एस, कॉमन है। तो जब मैं इन ट्रायंगल के एरियाज का रेशियो लूंगा तो इक्वल टू क्या आएगा, हाइट का रेशियो। तो क्यू आर एस का हाइट क्या है, क्यू आर एस का हाइट है एन आर और पी क्यू एस का हाइट है पी एम। तो N R upon P M आया, रीजन लिखना पड़ेगा, ट्रायंगल्स विद इक्वल बेस। फिर वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर दिया सब जगह, सॉल्व किया, और ये मैंने आपको कट करके बताया रफ में, ये जीरो के साथ ये जीरो कट, ये जीरो के साथ ये zero cut, one into eleven upon one which is eleven. तो एन आर का वैल्यू आ गया इलेवन सेंटीमीटर। तो ये हो गया इसका पूरा सोल्यूशन। देख लो एक बार अच्छे से, कॉपी कर लो। बहुत ही इजी क्वेश्चन है, आपको ऐसा लग रहा है कि इसमें आप मिस्टेक करेंगे नहीं, लेकिन बहुत सिली मिस्टेक्स होने का चांस है, इसलिए कॉपी करते वक्त हर एक स्टेप समझो कि क्यों लिखा है। और ये वाला कॉन्सेप्ट हमने प्रैक्टिस सेट में बहुत बार यूज़ किया है, मैंने बहुत डिटेल में एक्सप्लेन किया था। अगर आपने प्रैक्टिस सेट के वीडियोस देखे हैं तो ये आपको नया नहीं लगेगा। डन, नेक्स्ट करते हैं। सिक्स्थ क्वेश्चन में दिया है triangle M N T is similar to triangle Q R S. Length of altitude drawn from point T, point T मतलब एम एन टी का ऑल्टीट्यूड है, एल्टीट्यूड भी बोलते हैं लोग इसको, is 5 and length of altitude drawn from point S, Q R S में is 9। Find the ratio ये एरियाज का। ठीक है, तो इसका फिगर बना लेते हैं पहले। ये मैंने एम एन टी बना लिया और उसके एल्टीट्यूड्स भी बना लिए। ठीक है, तो एम एन टी ट्रायंगल इधर मैंने ऐसे बनाया, ऊपर टी लिया क्योंकि ऊपर से एल्टीट्यूड आ रहा है तो ईजी होता है ना बनाना। तो टी एक्स इसका एल्टीट्यूड ले लिया और एस वाई इसका एल्टीट्यूड ले लिया। मैंने छोटा क्यों लिया ये ट्रायंगल, क्योंकि इसका एल्टीट्यूड देखो 5 दिया हुआ है, इसका एल्टीट्यूड 9 दिया हुआ है, इसलिए ये बड़ा ले लिया। तो ये है 5 और ये है 9। Find the ratio of area of triangle M N T, M N T मतलब ये पूरा वाला और क्यू आर एस ये इसका। ठीक है, इसका आपको रेशियो निकालना है। क्या आएगा रेशियो? अभी एरिया का रेशियो है तो हमें पता है कि अगर बेसिस सेम हो तो हाइट का आएगा, लेकिन यहाँ पे बेस सेम नहीं है, देखो एम एन और क्यू आर अलग है। अगर हाइट सेम हो तो बेस का रेशियो आएगा, पर यहाँ पे हाइट अलग अलग है 5 और 9, और बेस इनटू हाइट करके पूरा वैल्यू लेंगे तो दोनों का वैल्यू आपको पता नहीं है, तो फाइंड कैसे करेंगे? तो इसके लिए अपन एक और रिजल्ट जो हमने निकाला था वो यूज करेंगे। कौन सा? कि एरिया ऑफ ट्रायंगल्स जो भी है अगर वो सिमिलर है तो क्या आता है, इट इज इक्वल टू जो भी उनके करस्पॉन्डिंग साइड्स का रेशियो है उसका स्क्वायर। ये थ्योरम मैंने आपको कराया था, यहाँ देखो टेक्स्ट बुक में theorem of areas of similar triangles. अगर दो ट्रायंगल दिए हैं और दोनों सिमिलर हैं तो मैं बोल सकता हूँ कि दोनों के एरिया का जो रेशियो है, अब इसके करस्पॉन्डिंग साइड्स क्या होंगे, A B upon P Q, तो मैं लिख दूंगा A B square upon P Q square, area आया तो ठीक है। और दूसरा क्या है, B C upon Q R, तो B C square upon Q R square, दिख रहा है। तीसरा है A C upon P R, तो A C square upon P R square. ये एरिया आएगा तभी कर सकते हो ऐसा, ठीक है। यहाँ पे देखो बेस अलग, हाइट अलग, कुछ भी इक्वल नहीं है, तो आप हमेशा इनके करस्पॉन्डिंग साइड्स के रेशियो का स्क्वायर लिख सकते हो, रिजल्ट है ये, ठीक है। तो ये रिजल्ट यूज करके हम लोग ये वाला क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। यहाँ पे देख लो, तो अगर मुझे इसका वैल्यू निकालना है तो मैं बोल सकता हूँ ये इक्वल टू आएगा, चलो ये वाला साइड ले लेते हैं, M T square upon Q S square. देखो यहाँ पे एम टी और क्यू एस करस्पॉन्डिंग है ना, एम टी क्यू एस, तो अगर M T upon Q S दोनों करस्पॉन्डिंग है तो यहाँ पे एरिया लिखा है ना, तो मैं बोल दूंगा स्क्वायर स्क्वायर। ये थ्योरम है, अभी मैंने आपको बताया, इसको बोलते हैं theorem of areas of similar triangles. ये रिजल्ट यहाँ पे यूज किया हुआ है, ठीक है। तो ये यूज करना है। अब आप बोलेंगे सर एम टी और क्यू एस तो है नहीं हमारे पास, एम टी और क्यू एस का तो वैल्यू नहीं है ना, तो एम टी और क्यू एस निकालने के लिए हम ये छोटू ट्रायंगल कंसिडर करेंगे, ये वाला एक छोटू और ये वाला। अब ये दोनों ट्रायंगल में आप अच्छे से देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि ये वाला जो एंगल है 90 डिग्री, ये तो दोनों में 90 है ना, दोनों में 90, यस और नो। एंड ये लोग बोल रहे हैं ये दो बड़े ट्रायंगल सिमिलर है, ठीक है, M N T and Q R S. अगर ये दो बड़े ट्रायंगल सिमिलर है तो इनके सारे एंगल्स इक्वल होने चाहिए। तो ये जो एंगल एम है ये एंगल क्यू को इक्वल ही होगा ना पहले से। ऐसे सोचो कि आपको यहाँ पे ये एल्टीट्यूड दिख ही नहीं रहा, ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर है, ये क्वेश्चन में ही दिया हुआ है। कोई भी दो ट्रायंगल अगर सिमिलर होते हैं तो उनके सारे एंगल इक्वल होते हैं। एम इक्वल होगा क्यू को, टी इक्वल होगा एस को और आर इक्वल होगा एन को, करस्पॉन्डिंग जो भी है। मुझे सिर्फ एम में इंटरेस्ट है क्योंकि मेरा जो छोटू ट्रायंगल बन रहा है वो एम और क्यू है ना, तो मैं बोल सकता हूँ एम और क्यू एंगल इक्वल है और ये तो 90 डिग्री दिख रहा है। तो ये वाला जो छोटू ट्रायंगल है ये दोनों भी सिमिलर हो गए क्योंकि दो एंगल उनके कॉन्ग्रुएंट है। अगर दो एंगल कॉन्ग्रुएंट तो ए ए टेस्ट से दोनों ट्रायंगल सिमिलर। अगर ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर है, क्या नाम देना है उसको, एम टी एक्स दे देते हैं इसको, एम टी एक्स, और इसको अगर एम टी एक्स दिया तो इसको Q S Y same order में देना पड़ेगा। तो मैं बोलूँगा triangle M T X is similar to triangle Q S Y. Okay, कौन से टेस्ट से, ए ए टेस्ट से, ये रफ में बता रहा हूँ। तो इनका रेशियो क्या आएगा, मुझे रेशियो इंटरेस्ट कौन सा है, एम टी और क्यू एस में, ठीक है। तो देखो M T upon Q S will be equal to, क्या मैं बोल सकता हूँ T X upon S Y, corresponding है देखो M T upon Q S will be equal to T X upon S Y. और T X upon S Y मुझे इंटरेस्ट क्यों है, क्योंकि इनका वैल्यूज दिया गया है, तो इक्वल टू लिख दूंगा T X upon S Y. मुझे तीसरे वाले में इंटरेस्ट नहीं है तो लिख ही नहीं रहा मैं, क्यों लिखूँ, M X upon Q Y लिख सकता हूँ, ठीक है, आता है तीनों साइड्स का, लेकिन मुझे इसमें कोई इंटरेस्ट नहीं है। मुझे इंटरेस्ट है इसमें क्योंकि ये इधर यूज़ हो रहा है और इसमें बिकॉज इसके वैल्यूज़ दिए गए। T X upon S Y के वैल्यू क्या है, टी एक्स है फाइव, एस वाई है नाइन, तो इसके जगह पे अगर मैं डालूँ फाइव और एस वाई की जगह डाल दूँ नाइन, तो M T upon Q S का वैल्यू क्या आ गया, फाइव अपॉन नाइन। तो जब M T upon Q S five upon nine है तो ये स्क्वायर किया तो five square upon nine square, five square होता है ट्वेंटी फाइव, नाइन स्क्वायर होता है एटी वन, खत्म। यही है सोल्यूशन। तो एक ऐसे दिया था बड़ा ट्रायंगल का पेयर सिमिलर है और एल्टीट्यूड्स दिए गए थे, ऑल्टीट्यूड्स दिए गए थे और हमको एरिया का रेशियो पूछा था। तो एरिया का रेशियो तो करस्पॉन्डिंग साइड्स के रेशियो का स्क्वायर आता है, ये एक थ्योरम है, बट वो भी हमको वैल्यू नहीं दिया था, एम टी और क्यू एस का वैल्यू नहीं दिया था, एल्टीट्यूड का वैल्यू दिया था ना। तो हमने क्या किया, हमने ये जो अल्टीट्यूड से छोटू छोटू ट्रायंगल बन रहे हैं उनको सिमिलर प्रूव कर दिया, फिर रेशियो निकाला और सब्सटीट्यूट कर दिया। ओके, चलिए इसका सोल्यूशन देखो एक बार। तो सोल्यूशन में पहले आप लिखेंगे given triangle M N T similar triangle Q R S, दो एल्टीट्यूड्स दिए टी से और एस से, तो उनका नाम मैंने फिगर में टी एक्स और एस वाई दिया है, तो आप यहाँ पे लिख दो T X and S Y are altitudes with T X equal to five and S Y equal to nine. ये सब लिखना पड़ेगा, एक्सप्लेन करना पड़ेगा। फाइंड क्या बोला है, area of triangle M N T upon area of triangle Q R S. Solution में मैंने क्या बोला था कि हमको ये छोटू ट्रायंगल लेंगे तो हमारा काम हो जाएगा, लेकिन छोटू ट्रायंगल के लिए पहले बड़ा ट्रायंगल सिमिलर है वो यूज़ करना पड़ेगा। तो पहले ये लिख दिया सिमिलर है गिवन, और जब ये सिमिलर होगा तो इनका ये जो एंगल है, एंगल एम और एंगल क्यू दोनों कॉन्ग्रुएंट होगा, हर एक एंगल कॉन्ग्रुएंट होगा, एंगल एम एंगल क्यू को होगा, एंगल टी पूरा एंगल एस को होगा, एंगल एन पूरा एंगल आर को होगा। ये वाला जो है ये मत लेना, ये वाले, ये वाला जो एंगल है छोटे ट्रायंगल में, दोनों बड़े ट्रायंगल सिमिलर दिए हैं तो बड़े ट्रायंगल के एंगल्स जो है वो इक्वल होंगे। इसकी ज़रूरत नहीं है हमको, सिर्फ एम और क्यू की ज़रूरत है, इसलिए मैंने angle M congruent angle Q लिखा। रीजन क्या लिखेंगे, corresponding angles of similar triangles. काफ़ी जगह ये सी ए एस टी लिख देते हैं, जनरली कोई कोई लोग चला लेते हैं, कोई लोग नहीं चलाते, तो हम लोग क्या सेफ साइड पे रह के हम लोग पूरा लिख देंगे, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं जाता। ऐसे मत सोचो कि करोड़ों मिनट बच जाएंगे, हार्डली बीस सेकेंड पंद्रह सेकेंड भी नहीं बचेंगे, ठीक है। तो पंद्रह सेकेंड में क्यों हम लोग को रिस्क लेना है, लिख दो ना पूरा, सी ए एस टी के जगह पे पूरा लिख दिया, corresponding angles of similar triangles. Okay, फिर इसको नंबर वन दे दिया। अब दोनों छोटू ट्रायंगल लिए, एम टी एक्स एंड दूसरा लिया क्यू एस वाई। इसमें एंगल एम और एंगल क्यू कॉन्ग्रुएंट है छोटू ट्रायंगल में, कहाँ से मिला, यहाँ से देखो फ्रॉम वन।
और ये वाला जो एंगल है, ये एंगल दोनों का कॉन्ग्रुएंट है, angle M X T equal to angle Q I S. क्यों? Because each angle is 90 degree. अब दो एंगल जब कॉन्ग्रुएंट हो तो ये दोनों ट्रायंगल क्या हो जाएंगे? ये हो जाएंगे सिमिलर भाई। तो एंगल जो भी आया उसके कारण triangle M T X is similar to triangle Q S Y, A A test, क्योंकि दो एंगल लिया ना। अब जैसे ही ये दोनों सिमिलर हुए, इनके साइड्स के रेशियो इक्वल आ जाएंगे। तो हम लोग कौन सा लेंगे? M T upon Q S equal to T X upon S Y. जो तीसरा है M X upon Q Y, वो भी इक्वल है, लेकिन इसमें हम लोग को इंटरेस्ट नहीं। इसमें क्यों इंटरेस्ट था? बिकॉज ये हमारे एरिया का रेशियो निकालने में काम आने वाला है। और इसमें क्यों इंटरेस्ट है? Because T X upon S Y का वैल्यू दिया हुआ है। देखो टी एक्स फाइव है और एस वाई नाइन है। तो मैं क्या करूँगा, ये T X upon S Y के जगह पे वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर दिया फाइव अपॉन नाइन। अगर चाहिए तो ये यहाँ पे इरेज कर दो, ठीक है, और ये फाइव अपॉन नाइन जो वैल्यू आया है वो ऐसे आ जाएगा। देखो ना, टी एक्स के जगह पे फाइव, एस वाई के जगह पे नाइन। अब मुझे ये पूछा गया था क्वेश्चन में, याद है आपको, यही था क्वेश्चन। तो इसका वैल्यू क्या होता है? इसका वैल्यू होता है साइड्स का जो रेशियो होगा करस्पॉन्डिंग साइड्स का, M T upon Q S, उनका स्क्वायर। क्यों स्क्वायर? बिकॉज एरिया दिया है। अब ऐसे मत सोचो अरे सर इसके पहले तुम लोग बेस और हाइट ले रहे थे। अगर बेस कब लेते थे? जब हाइट इक्वल होता था। हाइट का रेशियो कब लेते थे? जब बेस इक्वल होता था। ये वाले क्वेश्चन में ना बेस इक्वल है ना हाइट इक्वल है, तो वो तो गया हाथ से। हमको अगर रेशियो निकालना है एरिया का तो हम लोग को साइड्स यूज करना पड़ेगा। तो साइड्स मैंने एम टी और क्यू एस क्यों यूज़ किया? बिकॉज एम टी और क्यू एस मुझे यहाँ से मिल गया है। तो एम टी क्यू एस और एरिया का रेशियो है तो आ जाएगा square. M T upon Q S का वैल्यू क्या है? फाइव अपॉन नाइन। तो जब स्क्वायर करेंगे तो सब कुछ स्क्वायर होगा। तो यहाँ पे देखो इसके जगह पे फाइव स्क्वायर, इसके जगह पे nine square, five square twenty five, nine square eighty one, खत्म। इसका वैल्यू आ गया ट्वेंटी फाइव अपॉन एटी वन। ये वैल्यू मैंने कहाँ से लिया? M T upon Q S का फाइव अपॉन नाइन, टू से, इसलिए यहाँ पे लिख दिया फ्रॉम टू। ये वैल्यू सब्स्टिट्यूट किया ना, देख लो एक बार पूरा सोल्यूशन। इतना ही डिटेल में आपको लिखना पड़ेगा, आपके पास ऑप्शन नहीं है। ऐसे मत सोचो अरे एक आध दो स्टेप में खा जाऊंगा, नहीं कर सकते, लिख के बताना ही पड़ेगा, गिवन भी लिखना ही पड़ेगा, नहीं तो टीचर सोचेगी कि आप अज्यूम कर। आपको जब भी सोल्यूशन लिखना है तो आपको ऐसे एक्सप्लेन करना है कि टीचर को नहीं आता है, तो ही आप हर एक लाइन लिखेंगे ना। ईच एंगल इज 90 डिग्री, कितना ऑब्वियस है 90 दिख रहा है, ऐसे मत लिखना अरे ऑब्वियस है टीचर 90 डिग्री दिख तो रहा है, मस्त पड़ेगी कान के नीचे। अच्छे से लिखना ईच एंगल इज 90 डिग्री, एकदम छोटे बच्चे को एक्सप्लेन करो वैसे करो, ऐसे नहीं कि फाइव स्क्वायर भी पूरा एक्सप्लेन किया फाइव इंटू फाइव फिर ट्वेंटी फाइव, बट वो बच्चा नाइन्थ टेंथ में आ गया है वैसे उसको एक्सप्लेन करो, आपके फ्रेंड को करते हो वैसे कर लो कॉपी फटाफट से नोटबुक में।
हो गया। तो आज के लेक्चर में मैंने आपको सेकंड सिखाया, थर्ड, फोर्थ, फिर फिफ्थ भी हमने देख लिया एंड सिक्स्थ भी देख लिया। ठीक है, तो आज का लेक्चर यहीं पे ख़त्म करते हैं। Problem Set 1 जो है Similarity का, उसके दो लेक्चर हो गए। लेक्चर 1 में मैंने आपको फर्स्ट क्वेश्चन में जो 5 क्वेश्चन थे वो कराए थे, रेड कलर का जो टिक है वो, और लेक्चर 2 में मैंने आपको ये वाले क्वेश्चन कराए 2 3 4 5 6। ऐसे ही कर करके हम लोग ये पूरे Similarity के Problem Set 1 के सारे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे एकदम डिटेल में। ये वीडियो काफ़ी लंबा हो चुका है, इसलिए यहीं पे ख़त्म करते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक ज़रूर करें, लिंक अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप पर शेयर करें ताकि उनको भी Similarity का Problem Set 1 अच्छे से समझ में आ जाए। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दिया है तो thank you, नहीं किया है तो क्यों वेट कर रहे हो, कर लो सब्सक्राइब। हम इतने ही डिटेल में हर एक क्वेश्चन, हर एक प्रैक्टिस सेट का, हर एक प्रॉब्लम सेट का सॉल्व करते रहेंगे। कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा, या आपका कोई फीडबैक है, आपको चाहिए कि मैं कोई एक पर्टिकुलर वे में क्वेश्चन सॉल्व करूं या कुछ मिसिंग है, तो आप मुझे कमेंट्स में बता सकते हो। मैं सारे कमेंट्स पढ़ता हूं और शायद रिस्पॉन्ड सबको ना कर पाऊँ, लेकिन कमेंट्स सारे पढ़ता हूं। तो आप कमेंट्स में मुझे बताइए, मैं पढ़ के ट्राई करूंगा कि वीडियोज़ में वो चेंज आ जाए। Thank you so much for watching this video.